हर एक UPSC एस्पिरेंट जो UPSC की तैयारी कर रहा है ना, उसके लिए आज ये वीडियो बहुत important होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो से जो है आपका कंफ्यूजन दूर होगा कि हम अपने जो बुक को पढ़ रहे हैं उसको सही तरीका से पढ़ रहे हैं कि नहीं, जो हम पढ़ रहे हैं वो UPSC एग्जाम में आएगा कि नहीं, सारा कुछ डिस्कस करेंगे। इसीलिए आपके लिए हम हमेशा UPSC से हेल्पफुल कंटेंट लेकर के आते हैं। तो वीडियो पे नए हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि आपको UPSC से हेल्पफुल वीडियो हमेशा मिलते रहे और एक अच्छे गाइडेंस के साथ। देखो, कभी भी हम किताब को पढ़ते हैं ना, तो हमें क्या, हमें टारगेट क्या करना चाहिए। किताब अगर हम पढ़ते हैं तो हमारा टारगेट होना चाहिए उसका जो है प्री हमारा उससे क्वालिफाई हो और जो है मेंस के लिए एक अच्छा हमें आंसर राइटिंग का topic मिल सके, ठीक है, ये हमारा होना चाहिए बेसिक। और ये कब होगा, जब हम जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने किताबों को पढ़ेंगे। देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे history को लेकर के, क्योंकि देखो history का सिलेबस ऐसे ही आपका एंशियंट हो गया, मिडाइवल हो गया, मॉडर्न, बहुत वास्ट सिलेबस होता है, तो बहुत ही बड़ा चैप्टर है। तो हमेशा बताते हैं कभी भी आप history को पढ़ो ना तो आप इस topic को हमेशा रखना कि आप जैसे कि हमने देखा कुषाण वंश को पढ़ रहा, तो कुषाण वंश को जैसे हम अगर पढ़ेंगे या किसी भी एम्पायर के बारे में पढ़ेंगे, अगर वो एंशियंट हो, मिडाइवल हो, मॉडर्न हो, किसी भी वंश के बारे में पढ़ते हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमको क्या करना है, हमको मैपिंग करना है। हमको उसका मैपिंग थ्रू हमको देखना है कि उस एम्पायर का मैपिंग क्या था, कहां तक साम्राज्य था, ये हमें देख लेना है। उसके बाद सबसे important आपको करना है खास करके history में कला और संस्कृति को एकदम उठाने से कि देखिए ये बुक पढ़ा और यहां से कला और संस्कृति के बारे में यहां तक लिखा हुआ था, तो इसको पूरा क्या किया मैंने, यहां पहले कला और संस्कृति को लिख दिया कि देखिए कुषाण वंश का संस्थापक कुजुल जो है कडफिसेस था, और इसको देखिए बौद्ध, बौद्ध संस्कृति का हिस्सा इसको माना गया है। सर्वप्रथम भगवान बुद्ध की प्रतिमा मूर्तियों का निर्माण जो है कुषाण काल में ही हुआ। कहने का मतलब है कि आर्ट एंड कल्चर को UPSC बहुत पकड़ता है, ठीक है, और इसी से क्वेश्चन भी वो हर साल पूछता है। इस बार के UPSC में देखो आर्ट एंड कल्चर से जो है क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए, तो आप कभी भी पढ़ो तो आर्ट एंड कल्चर को हमेशा फोकस करो और मैपिंग थ्रू, ताकि एक topic को हमें जो है वो हमारे माइंड में याद हो सके, ठीक है। जैसे गांधार तक्षशिला को दर्शाया है, तो इस टाइप से पढ़िए तो ज्यादा हेल्पफुल होगा। बाकी वीडियो हेल्पफुल रही तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज का इस वीडियो का मेन topic था कि कभी भी किताब को पढ़ो तो उसके आर्ट एंड कल्चर, कला और संस्कृति को ज्यादा महत्व दो, तो आपके लिए ज्यादा हेल्पफुल होगा, ना कि वो प्री, मेंस और इंटरव्यू में भी आपसे वो पूछा जाएगा। तो कला और संस्कृति को कभी मत छोड़ना अगर history पढ़ रहे हो तो, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए।